दोस्तों, आज मैं आपको jade plant की जो अनचाही ग्रोथ है और उसकी केयर है, उसको कैसे करना है, इसकी जो बोनसाई है, जो topiyari है, उसको हमने जो बनाया हुआ है, उसको कैसे मेंटेन करना है, वो सब मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। हेलो दोस्तों, मैं हूँ उमा, Uma's Garden में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम पे है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कीजिए। आपका जो कमेंट होता है वो हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। देख सकते हो आप इस तरह से मैंने जो ये इसकी topiyari है, इसकी जो बहुत सारी अनचाही ग्रोथ थी बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी, जो इसकी सारी एनर्जी थी वो आगे बढ़ने में लगी हुई थी, लेकिन मुझे इसकी ग्रोथ नहीं चाहिए थी। मुझे इस तरह से बहुत ही प्यारी सी topiyari चाहिए थी। आप भी इस तरह से वन बाय वन कटिंग करते जाए और मेरी इतनी सारी कटिंग निकल गई थी। और जो ये कटिंग निकलती है दोस्तों, इसको बिल्कुल भी आप लोग फेंकिए नहीं। इस तरह से मैंने जो पिछली बार जब topiyari इसको बनाया था, जो सारी कटिंग थी वो वैसे लगा दी थी और आज मैं फिर से जो यहाँ पे जो कटिंग लगाई हुई है इसको निकालूंगी और इसको बहुत अच्छे से एक प्यारा सा लुक दूंगी, जो कि आप लास्ट में देखना। मेरे वीडियो पे बने रहे दोस्तों, लास्ट तक देखिए। और दोस्तों, इस टाइम जो विंटर वाला टाइम रहता है, आपने क्या करना है, इस टाइम इसको शावर करना है या स्प्रे करना है। हल्का हल्का स्प्रे करने का भी एक टाइम होता है दोस्तों। आपने रात के टाइम पे बिल्कुल भी स्प्रे नहीं करना है इसको, बिल्कुल अर्ली मॉर्निंग जैसे सुबह धूप निकलने वाली होती है उस टाइम आप इसमें स्प्रे करें ऊपर से ही, क्योंकि jade plant हमारा अगर हम इस पर पानी ना छिड़के तो बहुत गंदा सा लगता है, इसलिए स्प्रे करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। और इसकी इसमें ज़्यादा पानी देने की ज़रूरत नहीं होती है दोस्तों विंटर में, क्योंकि इसमें ऑलरेडी पानी होता है, इसकी लीव्स में पानी स्टोर रहता है। एक सेकुलेंट फैमिली के से ही बिलोंग करता है jade plant जो होता है, इसमें बहुत सारा पानी रहता है और इसको हम lucky plant भी कहते हैं। लोग इसको अपने घरों में, ऑफिस में या बेडरूम में या हॉल में मतलब इस तरह से लगाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छा माना जाता है पौधा और अच्छा लगता भी है और देखने में लुक वाइज बहुत अच्छा लगता है दोस्तों ये। तो इस तरह से देखो दोस्तों, मैंने यहाँ पे सभी प्लांट जो मैंने, ये मेरे पास जितने भी दोस्तों यहाँ पे एक ही प्लांट था मेरे पास, मैंने एक ही प्लांट से इतने सारे प्लांट बना दी। ये देखो आफ्टर लुक जो मैंने सारा काम कर दिया था, मैंने बहुत सारे प्लांट की रिपोर्टिंग कर दी, जो बोन जो मैंने topiyari बनाई थी उनको बहुत अच्छे से साफ़ सुथरा कर दिया। ये देखो मैंने एक आफ्टर लुक दिया था, बहुत अच्छे से बना दी थी। और इसी तरह से देखो दोस्तों, ये मैंने सारी कर दी, ये भी कटिंग लगाई थी मैंने दोस्तों जो उसमें मैंने दिखाई थी, और एक मैंने छोटे से उस पॉट में लगा दी दोस्तों। इसी तरह से आप भी लगाएं और अपने गार्डन को बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत बनाएं। और इसमें खाद देने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होती है दोस्तों। इस टाइम पे आप इसको बस नॉर्मल शावर करते रहिए। और बस ये मैंने सारी कटिंग लगाई, आपको जितनी भी कटिंग दिख रही है यहाँ पे टोटल मेरी कटिंग है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो इस तरह से कोशिश अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मिलते हैं किसी और प्यारी सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। आप ये देख सकते हो ऊपर से आफ्टर लुक कितना अच्छा आया जो मैंने topiyari बनाई थी यहाँ पे, ये देखो कितना अच्छे से लग रहा है ये। और जो मैंने पीछे अभी दिखाया वो भी बहुत अच्छा लग रहा था, देखो आप कितना सुंदर लग रहा है देखने में अभी।